जैहिन साथियो आई देखते हैं समीधान के भाग याद करने की ट्रिक देखिए एक बार देखिए वीडियो आपको याद हो जाएगा सिंपल है भाईया आपको समझाएंगे कैसे आपके एकजाम में very very most important ही यहां से question देखने को मिलता है और यह सुरुवात के लगबग 8 से 10 यहां तक 6 तक आपके एकजाम में देखने को मिलता है और last के A 4-5 है यह आपको एकजाम में देखने को खुब मिलता है सभी के एकजाम में तो इसी को हम देखेंगे ट्रिक के माध्याम से की confusion नहों हो आपके exam में तो सबसे पहला देखेंगे भाग 1 में क्या है संग और उसके राज छेत्र अनुशेत एक से चार के बीच दिया हुआ है ये तो simple है, सबको जानते हैं, सबको पता है भाग 2 में क्या है, तो भाग 2 में है नागरिक्ता जो कि अनुशेत 5 से 11 है तो किसको कैसे याद करेंगे, लेकिए भाग 2 में क्या है, दो हम दो, हमारे दो, हम दो, हमारे दो, तो एक नागरिक जैसा दिख रहा है हम दो हमारे दो तो क्या है नागरिक हो रहे हैं नागरिक तहकर सकते हैं कि नागरिकता भाग दो में है या दूसरा तरीका है जिसमें रो दिख रहा है आपको रो किस तरह दिख रहा है दो की तरह दिख रहा है तका सकते हैं भाग दो में क्या दिया हुआ है नागरिकता दिया हुआ आगे हैं भाग तीन जो कि मूल अधिकार है क्या है मूल अधिकार इसमें सब्द देखिए थोड़ा सा ध्यान दिजिएगा मूल लो को देखिए 3 की तरह दिख रहा है या अधिकार को देखिए और जो है या भी आगे 3 की तरह दिख रहा है तक कर सकते हैं कि क्या है भाग 3 में दिया है मूल अधिकार ठिक है अब इन दोनों में कभी confusion नहीं होगा एक्जाम में जड़त तक इन दोनों में confusion होता है अब समझ में आगया होगा दो से दू लो से तीन या और से तीन किसी से बैठा सकते हैं याद रहेगा आगे हैं राज के नीती निदेशक तत्तो जो की अनुछे चक्ति से 51 तो राज नीती निदेशक तत्तो क्यों बनाता है क्योंकि उस राज में चोरी ना हो क्या ना हो चोरी ना हो तो चोरी से हम याद करेंगे चार नीती निदेशक तत्तो इसलिए बना जाता है कि उस राज में चोरी ना हो तो चोरी से चार तो भाविचार में दिया हुआ है क्या राज के निती नियुक्त तब यान हो गया आगे है मूल करतब यह भाग चार को को मूल करतब नुश्यर एक्यावन के कॉव में दिया हुआ है यह सब को पता जाता है वह सिंपल है यह समिधान जो पढ़ा हुए उसको आप आसानी से इसको याद कर सकते हैं आगे हैं भाग पांच में दिया है संग भाग पांच में क्या है संग तो हमारा हाथ देख रहे हैं एक पांच उंगलियां क्या हैं एक संग बनाके एकी साथ हैं तो भाग पांच में क्या हो गया संग हो गया तो कह सकते हैं एक जो पांच उंगलियां देख रही है एक साथ हमे इसके बाद है भाग 6, भाग 6 में क्या है? राज्य, संग उपर निचे क्या है? राज्य है, देखिए 6 में क्या है? राज्य, राज्य मने क्या कर सकते है? इस्टेट कैसे होता है? एस की तरह, एस जो है, जो है, जो है, छै की तरह दिखता है, लगभग हम कर सकते हैं, तो इस्टेट से, इस्टेट से क्या हो जाएगा? छै, तो भाग 6 में क्या है? इस्टेट मतलब कि राज्य, अनुछेद 122 से 237 के बीच, ठीक है, भाग 7 कैंसिल हो एक संग है, और उसके राज्य छेत्र, संग राज्य छेत्र, उपर संग हो गया, नीचे राज्य छेत्र, जैसे माली जमू का समीर है, माली के राज्य हो गया, तो संग राज्य छेत्र, संग राज्य छेत्र, याद कर सकते हैं, तो भाग 8 में है, संग राज्य छेत्र, सिंप सब आदमी नहाद होके जाता है पंचायत देखने, नहाद होके चलते हैं पंचायत देखने, तो भाग 9 में नहाने से हो जाएगा 9, नहाने से 9, नहाने से 9, तो 9 से क्या हो जाएगा आपका पंचायत भाग 9 में, ठिक है, याद होगा, यह है आपका तरीका याद करने का, जिस भी गिंगता है त्थोड़ा सा कन्फीुजन होता है इसका है कि उसका है इसका थोड़ा सा कन्फुूजन नहीं होता है जब आपके पास थोड़ा सा कोई 好 こ pratique को ठिकidente इसलिए独्र कम बनाया जाता है और याद बाक दौस ऑनसूची जाती और उनसूची जन जाती दिया गुए है 244 244 ठीक है तो इसने हैं दौस तो समझेंगे दास कि पहले के लोग जो है इन जातियों को महले को ऑनसूची जाती जन जाती कि सब को दास बना के रखते थे कैसे ना एक बड़ी दुख वाली बात है क्या 10 बना के रखते हैं 10 से 10 ठीक है तो हम ऐसे याद कर सकते हैं किसी को दिल पर नहीं लेना है याद करने का तरीका है ठीक है 10 से 10 याद कर सकते हैं सिंबल है आगे हैं भाग 11 1-1 तो संग राज के बीच संबंध की बात काता है संग राज के बिच संबंद मतलब एक संग एक राज है उनके बिच संबंद मतलब दोनों को सटा देते हैं सट गया तका हो गया 11 हो गया तो कर सकते हैं संग राज संग और राज के बिच संबंद भाग 11 सिंपल है याद जाएगा भाग बारा में क्या है बित संपत्ति मतलब पैसा जिसके पास पैसा होता है उसको क्या बोलते हैं बाला पैसा बाला पैसा बाला पैसा बाला पैसा के करा पास अंबानी के पास तो बाला पैसा से बाला बाला पैसा से बाला बाला से या करेंगे बार बाड़ा पैसा बाद बाड़ा पैसा बाद बाड़ा से बाड़ा हम याद कर सकते हैं बाड़ा पैसा ठिक हैं बाड़ा आगे है भाग पंदर में निर्वाचन दिया हुआ है निर्वाचन तो भाग पंदर पंदर मने माल लेते हैं पानी पंदर मने पानी और निर्वाचन में 17 भाग 18 भाग 20 भेरी भेरी most important है ये भी आपके एक्जाम में आने के chance रहते हैं भाग 17 में क्या है राज भासा अनुछे 343 लेके 351 तक बहुत अच्छा है question जानते ही होंगे भाग 17 भेरी भेरी most important है simple है सबको पता रहता है भाग 18 अपात काल उपवंद भाग 18 अठार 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 अपात काल आएगा तो सब भाग 20 में क्या है संसोधन तो 20 संसोधन मालब 2020 वर्ल्ड कप 2020 आगया मालब 2020 आगया पहले क्या था पचास उपर का मज़ होता था अब क्या है तो भाग 20 में क्या है संसोधन दिया हुआ है सिंपल है आगया है भाग 20 संशिप्त नाम और सबको लिखा हुआ है लेकिन हमको याद करना है भाग 22 में संशिप्त नाम कोई दिक्कत नहीं है यह भेरी भेरी तो लाइक करिएगा देखने के लिए धन्यवाद जैहिए